नमस्कार दोस्तों, मैं आपका अपने चैनल HVS Studies में स्वागत करता हूं। इस वीडियो में आपके लिए जुलाई मंथ का, पूरा जुलाई मंथ का करंट अफेयर लेकर आ गया हूं। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो आपसे अनुरोध है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो लाइक करके ज़रूर जाइएगा। चलिए यहाँ से स्टार्ट करते हैं, पूरे मंथ का इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर लेकर आया हूँ। पहला क्वेश्चन है, which is the rank of India in global startup ecosystem index 2021? Answer हो जाएगा भारत को 20 रैंक मिली है। यहाँ पर मैंने आपके लिए सारी डिटेल भी लगा रखी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं भारत को तो 20 रैंक मिली है, लेकिन अमेरिका को यहाँ पर एक रैंक मिली है, ये आपको ध्यान रखना है। टोटल 100 कंट्रियों ने पार्टिसिपेट किया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, India origin American become youngest ever chess grand master. Answer हो जाएगा अभिमन्यु मिश्रा। अभिमन्यु मिश्रा ने, जो कि इंडिया से ओरिजिन हुए हैं और अमेरिका में इस समय रहते हैं, वो सबसे यंगेस्ट ग्रैंड मास्टर बन गए हैं। ज़्यादा डिटेल यहाँ डिस्कस नहीं करूँगा, नहीं तो बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी। 12 साल 4 महीने 25 दिन की इनकी उम्र है और ये इनकी तस्वीर है, ये इनको आप देख सकते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, रिकॉर्ड टूटा है ना। अगले क्वेश्चन की बात करें तो who is the new chief minister of Uttarakhand? तो आंसर हो जाएगा पुष्कर सिंह धामी, जिन्होंने तीरथ सिंह रावत की जगह ली है। यहाँ पे आप देख सकते हैं यंगेस्ट चीफ मिनिस्टर हैं ये उत्तराखंड के। अब यहाँ पर आप डिटेल देख सकते हैं, आपको ये पीडीएफ किस तरीके से मिलेगा वो आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। आप ये डिटेल भी पीडीएफ में पढ़ सकते हैं। डिटेल वैसे मैं daily current affairs में आपको पढ़ाता रहता हूँ, ठीक है। चलिए आगे बात करें, which country certified malaria free by WHO? तो चाइना को रिसेंटली WHO ने सर्टिफाइड कर दिया है कि भाई अब तुम मलेरिया से फ्री हो चुके हो, क्योंकि लगातार 3 साल हो गए चाइना में एक भी केस मलेरिया का नहीं आया था, जिसकी वजह से ये मिला है। कैपिटल चाइना की बीजिंग है, रेनमिनबी उनकी करेंसी है और प्रेसिडेंट उनके शी जिनपिंग है। चलिए आगे बात करते हैं, salute doctors banking solution for doctors launch by which bank? तो आंसर हो जाएगा आईसीआईसीआई बैंक ने सल्यूट डॉक्टर्स एक banking सॉल्यूशन लॉन्च किया है, banking सॉल्यूशन स्कीम लॉन्च की है, जिसमें banking की सारी सुविधाएं डॉक्टरों को दी जाएंगी और आसानी से दी जाएंगी। एक और है स्कीम जो एचडीएफसी ने सलाम दिल से लॉन्च की है, ये भी बात आपको याद रखनी है। आगे बात करते हैं, recently central government launches app for farmers. तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने आत्मनिर्भर कृषि एक ऐप लॉन्च की है जो कि फार्मर को डेडिकेटेड है। इसमें होगा क्या, एग्रीकल्चर कब किया जाए, कौन से महीने में किया जाए, वेदर का अलर्ट होगा, ये सारी चीज़ें इसमें बताई जाएंगी। भारत के पहले कृषि मंत्री थे राजेंद्र प्रसाद और भारत के इस वक्त कृषि मंत्री हैं नरेंद्र सिंह तोमर। चलिए आगे बात करें तो अगला क्वेश्चन है, who is, who is top in Hooper Instagram richest list. आपने देख ही ली होगी फोटो। तो क्रिस्टियानो रोनाल्डो, इनको टॉप लिस्ट में, मतलब रिचेस्ट टॉप लिस्ट में माना गया है हुपर के द्वारा। ये तस्वीर है इनकी। अगले क्वेश्चन की बात करें तो which space agency is set to hire and launch the world first physical disabled astronauts. तो आंसर हो जाएगा ESA ने, मतलब यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने अभी रिसेंटली में डिसेबल्ड, फिजिकली डिसेबल्ड जो एस्ट्रोनॉट हों उनको हायर करेंगे और लॉन्च भी करने वाले हैं। स्पेस एजेंसी की बात की जाए तो इसकी इस्टेब्लिशमेंट हुई थी 1975 में, हेडक्वार्टर इनका पेरिस में है। अगले क्वेश्चन की बात करें, which splash of Pakistan observed world hottest place. तो आंसर हो जाएगा जकोबाबाद। जकोबाबाद को जो पाकिस्तान के सिंध प्रांत में उपस्थित है वो उसे सबसे ज़्यादा, आ, टेम्परेचर वाला नोट किया गया। 52 डिग्री टेम्परेचर वहाँ पर, डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर वहाँ पर नोट किया गया है। आप सोच रहे होंगे डिटेल क्यों नहीं बता रहे, अगर डिटेल बताने बैठा तो 3 घंटे की वीडियो बन जाएगी, इसलिए आपको ये मैंने पूरा पीडीएफ में प्रोवाइड करा ही दिया है। आपको डायरेक्टली, अ, अगर जो जिस किस मेथड से मिलेगी आपको बता दिया जाएगा और इसमें आप पढ़ सकते हैं। मैं क्वेश्चंस आपको सारे करा दे रहा हूँ, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट, तो देखते हैं। और आप डिटेल के लिए आप मेरी daily current affair वाली वीडियो फॉलो कीजिए, मैक्सिमम से 15 मिनट की होती है, उसे डेली फॉलो करते रहिए। थोड़ी सी स्पीड बढ़ा देंगे तो और अच्छे से आपको कम मिनट लगेंगे। तो अगले क्वेश्चन की बात करें, जन सहायक आपका सहायक app launch by which state. तो आंसर यहां पर हो जाएगा हरियाणा। जन सहायक आपका सहायक जो ऐप है उसको हरियाणा ने लॉन्च किया है। यहाँ पर आप इनके बारे में सारी चीज़ जान सकते हैं। यहाँ पर बात करें तो who will be the third women of Indian origin to go to space. तो तीसरी कौन बनी है? शिरीषा बांदला, फेमस हो गई है ये बहुत ज़्यादा। ये थर्ड है जो कि स्पेस में गई है। कौन इनसे पहले गया है? तो चावला, जो कल्पना चावला जी वो पहली थी और सुनीता विलियम्स दूसरी थी जो कि गई थी। आंध्र प्रदेश से ये बिलोंग करती हैं शिरीषा बांदला। अगले क्वेश्चन की बात करें, who is winner of Formula One Austrian Grand Prix. तो आंसर यहाँ पर आपके लिए ऑस्ट्रियन वाला हो जाएगा। अ, कौन? अ, सेबेस्टल नहीं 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 मैक्स वर्स्टप्पन, माफ कीजिएगा, Max Verstappen Austrian Grand Prix जीत गए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरी डिटेल मैंने यहाँ पर आपके लिए लिख दी है। अगले क्वेश्चन की बात करें तो Karsten Warholm break men's 400 metre hurdle world record, तो बिलोंग टू विच कंट्री, तो ये एक नॉर्वे से बिलोंग करते हैं। यहाँ पर इनके बारे में देख लें तो इन्होंने छियालीस पॉइंट सेवन जीरो सेकेंड से रिकॉर्ड तोड़ दिया है। यहाँ पर सब कुछ मैंने डिटेल लिख रखी है। पहले का रिकॉर्ड अगर आप जानना चाहते हैं तो seventy, forty six point seven eight था, zero point zero eight milli second से इन्होंने रिकॉर्ड बनाया है। आगे बात करें, अगला क्वेश्चन है which organisation gives nod to parliament panel to implement satellite TV classroom, तो आंसर हो जाएगा इसरो ने पार्लियामेंट को कहा है कि चलिए ठीक है, हम सैटेलाइट जो टीवी आप लॉन्च करने वाले हैं उसमें हम आपका सहयोग करेंगे, क्योंकि आपको मालूम होगा कोरोना वायरस की वजह से बच्चों की जो स्टडी है बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ा है। तो इसरो के जो हेड हैं उन्होंने कहा ठीक है, हम अपने साइंटिस्ट आपको प्रोवाइड कराएंगे, आप शुरू कीजिए सैटेलाइट टीवी क्लासरूम्स। ठीक है, चलिए आगे बात करें। अगला क्वेश्चन है who will be India's flag bearer at Tokyo Olympic. I think ये तो सब जानते होंगे, ए और बी यहाँ पर आंसर हो जाएगा। मनप्रीत, मनप्रीत सिंह और मैरी कॉम दोनों ने मिलकर फ्लैग, अ, उठाया था टोक्यो ओलंपिक में भारत के, भारत के लिए। अब यहाँ पर बात आप, आपके दिमाग में चल रहा होगा ख़त्म में किसने किया था, तो आप मेरी टोक्यो वाली वीडियो भी फॉलो कीजिएगा, चैनल पर पढ़ने वाली है, उसे ज़रूर देखिएगा, पढ़ चुकी होगी। और नहीं तो मैं यहाँ पर आपको बता ही देता हूँ, बजरंग पुनिया है जो कि क्लोजिंग सेरेमनी में फ्लैग उठाकर चलने वाले हैं। आगे बात करते हैं, अगला क्वेश्चन है project bold launch by which commission, तो आंसर हो जाएगा Khadi and village industry commission ने बोल्ड को लॉन्च किया है। कहाँ लॉन्च किया है? तो राजस्थान में लॉन्च किया है। क्यों लॉन्च किया है? ये जो अपना बैम्बू होता है ना, इसकी फुल फॉर्म अगर आप जानना चाहें तो बोल्ड, बोल्ड की फुल फॉर्म है bamboo oasis on land in drought. तो बैम्बू जो होते हैं ना, उन बैम्बूज की जो खेती है, मतलब ये कह लीजिए बहुत जगह जगह पे उगाना है, जिससे कि उससे संबंधित जितने भी हमारे बिजनेस हैं वो बढ़ सकें। और कहाँ उगाना है? जहाँ पे सूखा वगैरह बहुत ज़्यादा पड़ता है। राजस्थान का एक जगह पायलट प्रोजेक्ट के रूप में इसको सिलेक्ट किया गया है। आगे बात करते हैं, यहाँ पर खादी के बारे में जान लें, इंपॉर्टेंट है। 1956 में इसको फाउंड किया गया था, मुंबई में हेडक्वार्टर है इनका और चेयरपर्सन है इनके विनय कुमार, विनय कुमार सक्सेना, माफ़ कीजिएगा विनय वाई यहाँ पे आना था, विनय कुमार सक्सेना। अगले क्वेश्चन की बात करें, हु अपॉइंटेड न्यू गवर्नर, तो नए गवर्नर को कौन अपॉइंट करता है? तो प्रेसिडेंट साहब हैं जो हमारे नए गवर्नर्स को अपॉइंट करते हैं। आप सोच रहे होंगे ये क्वेश्चंस तो पहले करा चुके हो आप, अगर, अगर, अगर आप मेरी डेली वीडियो को फॉलो कर रहे हो। देखिए बहुत सारे लोग नहीं फॉलो कर पाते, उनके पास समय का अभाव होता है, तो वो लोगों के लिए बेस्ट कंटेंट है। यकीन मानिए टॉप हंड्रेड क्वेश्चंस लेकर आया हूँ पिछले पूरे मंथ के, तो आपको इसे फॉलो करना है, ठीक है। और कहाँ कहाँ के चेंज हुए हैं तो मैं आपको बता दूं किस आर्टिकल के अंदर पहले जान लेते हैं। तो आर्टिकल 155 के अंतर्गत रामनाथ कोविंद जो हमारे प्रेसिडेंट साहब हैं वो नए गवर्नर को अपॉइंट किए हैं। और बता दें एलिजिबिलिटी गवर्नर की क्या होती है, तो 157 आर्टिकल के अंदर उस, उनको, अ, उनकी योग्यता लिखी गई है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में। तो आठ राज्यों के गवर्नर चेंज किए गए हैं, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, मिजोरम, हिमाचल प्रदेश, गोवा, त्रिपुरा, झारखंड और हरियाणा। आपको ये बात याद रखनी है, आप यहाँ पर स्क्रीनशॉट इनका ले सकते हैं। अगले क्वेश्चन की बात करें, 52 edition of the International Film Festival of India will be held in which state और यूनियन टेरिटरी। तो आंसर हो जाएगा, पिछली बार भी गोवा में ही अनाउंस हुआ था, हुआ था जो 51 वाला था एडिशन वो भी गोवा में हुआ था और 52 वाला भी गोवा में ही हो रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं बी-, बीस से 28 नवंबर ये होगा। या अगले बात करें तो अगला क्वेश्चन है, Flipkart partnership with which company for a digitise cash on payment. तो आंसर हो जाएगा किसके साथ किया है, फोन पे के साथ किया है। मतलब आपके पास जब फ्लिपकार्ट वाला आएगा घर पर, तो जब आएगा तो आपको एक स्कैन, जो स्कैनिंग वाला वो होगा ना, चार्ट सा लेकर आएगा। तो अब इससे क्या होगा, स्कैन करके आप, अ, जब अगर आप क्या पेमेंट वहीं पर करना चाहते हैं अपने अकाउंट से, तो क्यूआर कोड को आप स्कैन कर लेंगे और पेमेंट कर देंगे। कैश ऑन डिलीवरी मतलब पैसे का लेन देन यहाँ पर कम हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें तो where develops India's second largest cricket stadium. तो आंसर हो जाएगा पहला कहाँ पर है तो अहमदाबाद में है, और सेकंड कहाँ पर हो रहा है तो जयपुर में। जयपुर इसका आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बात करते हैं, यहाँ पर तो वही सब स्टेटमेंट लिखी हुई है। अगले क्वेश्चन की बात करें तो which airline wins air transport world 2021 airline of the year. तो एयरलाइन ऑफ द ईयर किसको मिला है तो कोरियन एयर को मिला है। आपको मालूम होगा कि एयरपोर्ट की जो बिजनेस है वो ठप पड़ गया है, इंटरनेशनल जो बिजनेस है वो ठप पड़ गया है, तो इसकी वजह से बेहतरीन काम किया है। इस ठप पड़ने की कंडीशन में भी जो कोरियन एयर्स हैं उन्होंने बहुत बेहतरीन काम किया है, अपने जो नागरिक हैं उनकी सेफ्टी में बहुत ज़्यादा काम किया है, इसलिए इनको ये अवार्ड दिया गया है। आगे बात करते हैं, अगला क्वेश्चन है who appointed as CEO of crowd, crowd sources navigation app Waze.
तो ये है गूगल की एक सब्सिडरी है जिसको नेहा पारिख जी को नया सीईओ चुना गया है। नेहा पारिख जी भारत की हैं इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, और गूगल कंपनी की ये सब्सिडरी है इसलिए वेज कंपनी भी इंपॉर्टेंट हो जाती है। इतनी बात आपको याद रखनी है और ये नीचे की डिटेल तो मैं डेली आपको कराता ही रहता हूँ। अगले क्वेश्चन की बात करें, who becomes brand ambassador of Khadi Prakriti paint, तो आंसर हो जाएगा नितिन गडकरी साहब ने खुद ही कह दिया कि भाई हम बनेंगे खादी पेंट के ब्रांड एम्बेसडर। ये किससे बनाया जाता है पेंट? तो काव के डंक से बनाया जाता है ये पेंट, और पहला है भारत का, ठीक है, तो इसलिए मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगले क्वेश्चन की बात करें, legendary Bollywood actor passes away, name the actor is, तो आंसर हो जाएगा मोहम्मद यूसुफ खान। आप इनकी तस्वीर देखेंगे तो आप समझ जाएंगे, मतलब दिलीप कुमार साहब की अभी रिसेंटली में डेथ हो गई है मुंबई में। और आपको बता दूं इनका जन्म हुआ था पाकिस्तान के पेशावर जो शहर है वहाँ पर, और 1922 में इनका जन्म हुआ था। और ये इनकी सारी डिटेल है, मैं जब, मैंने जब करंट अफेयर कराया था तो ये सारी डिटेल्स बताई थी। आगे बात करते हैं, who launches India's first UPI based cashless parking, तो डीएमआरसी दिल्ली मेट्रो ने कश्मीरी गेट में यूपीआई बेस्ड जो कैशलेस पार्किंग है उसको स्टार्ट किया, पहली बन गई है इसलिए मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाती है। इनके बारे में जान ले, दुर्गा शंकर मिश्रा इनके चेयरमैन हैं, किनके? डीएमआरसी के। और मंगू सिंह जो मैनेजिंग डायरेक्टर है, हेडक्वार्टर इनका बाराखंबा रोड में नई दिल्ली में है, और शुरू हुई थी 2002 से। आगे बात करते हैं तो अगला क्वेश्चन है, women's Asia cup in India will held in which city, तो आंसर हो जाएगा बोथ, मतलब मुंबई में भी और पुणे में भी। पहले हो रही थी भुवनेश्वर और अहमदाबाद में, तो पहले आप देख सकते हैं भुवनेश्वर और अहमदाबाद में हो रही थी। कोविड नाइन्टीन की वजह से इसको शिफ्ट कर दिया दिल्ली और मुंबई में, ताकि ज़्यादा यात्रा ना करनी पड़े प्लेयर्स को। मुंबई और भुवनेश्वर और अहमदाबाद में ज़्यादा यात्रा करनी पड़ती ना, तो इसलिए मुंबई और पुणे में ज़्यादा यात्रा करनी नहीं पड़ेगी, आराम से हो जाएगा। और आपको बात करें एएफसी, एएफसी के फाउंडिंग हुई थी 1975 में, करंट चैंपियन जापान है और ज़्यादातर चाइना जीता है इसको। आगे बात करते हैं, who takes charges as director general of All India Radio, तो आंसर हो जाएगा, बहुत इंपॉर्टेंट बन जाते हैं क्योंकि ये सरकारी कंपनी है और बहुत इंपॉर्टेंट है, एन वेणुगोपाल, माफ़ कीजिएगा, एन वेणुधर रेड्डी, इन्हों, इनको मैनेजिंग डायरेक्टर चुना गया है। चलिए आगे बात करें, अगला क्वेश्चन है, how many leaders take oath as minister, तो देखिए अभी रिसेंटली का क्वेश्चन है लेकिन आप कंफ्यूज हो गए होंगे। 43 लीडर्स ने अभी रिसेंटली में ओथ ली है, ये बात भी आपको याद रखनी है। बहुत बड़े-बड़े नाम यहाँ से छट गए हैं।
अगले क्वेश्चन की बात करें, which state proposed to have its own OTT, मतलब ओवर द टॉप प्लेटफॉर्म। तो अभी केरला जो है, केरला राज्य, उसने अनाउंस कर दिया है कि वो नवंबर तक <clears throat> नवंबर तक क्या करने वाला है, अपना खुद का ओटी, ओटीटी बना लेगा। वहां पर वो अपने जो कल्चर को प्रमोट करेगा, अपने यहाँ की फिल्मों को प्रमोट करेगा, क्योंकि उनके यहाँ की फिल्मों को ज़्यादा स्पेस मिलता नहीं है जो बड़ी-बड़ी ओटीटी प्लेटफॉर्म्स हैं, इसलिए उसने ये डिसीजन लिया है। अगले क्वेश्चन की बात करें, यहाँ पर मैं सब, सब कुछ ये करंट अफेयर में कराता हूँ, आप बिलीव करिए, मेरी करंट अफेयर आप फॉलो तो कीजिए, मैं आपको बोल रहा हूँ सिर्फ और सिर्फ मुझे दो महीने दीजिए, आपका करंट अफेयर के साथ-साथ स्टैटिक भी मैं कराता हूं, तो आपको बहुत बेनिफिट देगा। पंद्रह मिनट आप यकीन मानिए लीड लगाइए, शांति से सुनिए, आपको मजा आ जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, which company launches newsletter platform bulletin. तो बुलेटिन को अभी रिसेंटली में फेसबुक ने लॉन्च कर दिया है। वहाँ अमेरिका में ना पत्रकारों को कुछ भी लिख देते हैं अगर सरकार के खिलाफ तो कार्यवाही वगैरह हो जाती है, तो इसके खिलाफ धरना दे रहे थे वो लोग कि भाई ऐसा नहीं चलेगा। तो फेसबुक वाला आ गया, वो कह रहा है चलो ठीक है भाई, मैंने तुमको अपना प्लेटफॉर्म दे दिया, वहाँ पे इंडिपेंडेंटली लिखो, कोई तुम्हें रोक टोक नहीं करने वाला है, ठीक है। और मार्क जुकरबर्ग उनके सीईओ हैं, किनके, फेसबुक के। आगे बात करते हैं, अगला क्वेश्चन है, government of India has decided to bring department of public enterprises under which ministry. तो जो pub, department of public enterprises है वो फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंदर डाल दिया गया है। ये जो डीपीई है, डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक एंटरप्राइजेज, इसी के अंतर्गत सरकार सरकारी प्रतिभूतियों को बेचती है, सरकार सरकारी कंपनियों को बेचती है। इसलिए इसको आसान बनाने के लिए कि ज़्यादा रुकावट ना पैदा हो, हमें कोई कंपनी बेचनी हो तो आराम से बिक जाए, इसलिए इन्होंने फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंदर इसको डाल दिया। आपका क्या विचार है, आप कमेंट कर दीजिएगा, ये मेरा पर्सनल विचार है। यहाँ पर मैंने सारी डिटेल बता दी है। अब जो फा-, हमारी फाइनेंस मिनिस्ट्री है, इसके अंदर कितने डिपार्टमेंट आ गए हैं, छः डिपार्टमेंट आ गए हैं। पहले से पांच थे, अब कौन सा डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक एंटरप्राइजेज और इंक्लूड हो गया है। आपको ये बात भी याद रखनी है। अगले क्वेश्चन की बात करें, यहाँ पर डिटेल में बता रखा है, निर्मला सीतारमन इनके, अ, कैबिनेट मिनिस्टर हैं और भगवत करद इनके, अ, मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं। आगे बात करें, which state Amazon launches its first digital Kendra in India. तो आंसर हो जाएगा अमेजन गुजरात में अपना पहला डिजिटल केंद्र लॉन्च करने वाला है। क्यों लॉन्च करने वाला है? क्योंकि ये ट्रेनिंग देगा एमएसएमई से जुड़े हुए जो लोग हैं, जो एमएसएमई से जुड़े हुए लोग हैं उनको ट्रेनिंग देगा, कहे बताएगा कि किस तरीके से तुम अपने सामान को ग्लोबल बना सकते हो। ये सारी चीज़ें करने वाला है। और गुजरात में के सूरत में इन्होंने अपना पहला लॉन्च किया है, पहला डिजिटल केंद्र लॉन्च किया है। किसने लॉन्च किया है? तो विजय रूपानी जो चीफ मिनिस्टर हैं गुजरात के, उन्होंने लॉन्च किया है। ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। अमेजन को जो सीईओ है वो एंड्रयू आर जेसी हैं, जो जिनको पिछले महीने ही अपनी सीट मिली है, तो इंपॉर्टेंट हो जाता है, याद रखिएगा। आगे बात करते हैं, अगला क्वेश्चन है वर्ल्ड टॉलेस्ट Sand castle constructed in which country? तो आंसर हो जाएगा डेनमार्क। डेनमार्क में सबसे बड़ा मिट्टी से, मतलब सैंड से बना हुआ एक महल बनाया गया है, जो कि Guinness book of world record में इसने नाम अपना दर्ज कर लिया है। कितना बड़ा है ये? तो 21.16 मीटर बड़ा है। पहले कितना बड़ा था? तो सत्रह पॉइंट छियासठ, सत्रह पॉइंट सिक्स सिक्स, मीटर बड़ा था, जर्मनी के नाम पे रिकॉर्ड था, अब हो गया है डेनमार्क के नाम पर। चलिए आगे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, India's first movable fresh water tunnel aquarium installed at which station? तो आंसर हो जाएगा बेंगलुरु। बेंगलुरु के स्टेशन में फ्रेश वाटर टनल एक्वेरियम को खोला गया है। इंडिया का पहला है, इसलिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है। बनाया किसने था? तो I R S D C ने। कि क्या नाम है, क्या फुल फॉर्म है इसकी? Indian railway station development corporation limited, इसने इनको बनाया था। 2012 में इस कंपनी को बनाया गया है और हेडक्वार्टर इनका नई दिल्ली में है। प्रदीप कुमार इनके चेयरमैन हैं और सीईओ हैं इनके एस के लोहिया। आगे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, who gives resign as CEO of ICC? Bharat देश से बिलोंग करते हैं इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। जो मनी, मनु साहनी है, इन्होंने भारत, इन्होंने इस्तीफा दे दिया है आईसीसी से, भारत देश से बिलोंग करते हैं इसलिए इंपॉर्टेंट ये हो जाते हैं। अब यहाँ पर बात कर लें तो इनकी जगह किसने ले ली है? तो इंटरिम ली है, अभी परमानेंटली नहीं हुए हैं। जियोर्फ अलार, ओ, अलार्डिक, अलार्डिस, इन्होंने इनकी जगह ले ली है। चलिए आगे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, which north east state India's railway map as first passenger train reaches the state? तो पहली बार, अ, रेल कहाँ पहुंची है? तो मिजोरम अब ऐसा एक राज्य हो गया है जहां पर पहली बार एक ट्रेन पहुंची है। पैसेंजर को लेकर नहीं पहुंची थी, ट्रायल लेकर पहुंची थी। ऑफिसर्स जो ट्रेन के, अ, railway के हैं वो बैठे हुए थे उसमें, लेकिन पहली बार पहुंची है, यही बहुत बड़ी बात है। कहाँ से पहुंची है? तो असम के जो सिलचर से पहुंची है और, अ, वेगनचुम्पाओ जो मणिपुर का एक railway स्टेशन है वहां पर पहुंची है। ग्यारह, ग्यारह किलोमीटर की टोटल डिस्टेंस ने कवर की थी। ठीक है, इतनी बात आपको याद रखनी है। चलिए आगे बात, बात करते हैं। Who has won the 2021 Scripps National Spelling Bee? तो नेशनल स्पेलिंग बी को, अ, अमेरि-, वो अमेरिका के रहने वाले जैला अवंत गाडे जो कि, अ, अफ्रीका से बिलोंग करते हैं, उन्होंने जीत ली है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, बच्चों की स्पेलिंग की एक कंपटीशन है। दूसरे नंबर पे भी भारत के आए हैं, भारत से ओरिजिन है, 12 साल के हैं चैत्रा थुम्बाला। और थर्ड नंबर पे भी भारत की हैं भावना मदीनी। तो ये बात भी आपको याद रखनी है। आगे बात करते हैं, अगला क्वेश्चन है when celebrate world population day? तो वर्ल्ड पॉपुलेशन डे 11 जुलाई को मनाया जाता है। चलिए यहाँ पर हमने इतनी बात जानी, लेकिन ये भी तो पूछा जा सकता है सीक्वेंस लगाओ।
कॉन्टिनेंटल वाइज सीक्वेंस लगा के बताओ तो क्या बता लोगे? बिल्कुल बता लोगे। एशिया का तो शायद बता लोगे और अफ्रीका ही बता लोगे, लेकिन फिर कंफ्यूज होना शुरू हो जाओगे। तो एशिया तो टॉप में है, मतलब सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन वहाँ रह रही है, अफ्रीका में दूसरे नंबर में रह रही है, यूरोप में तीसरे नंबर में, नॉर्थ अमेरिका में चौथे, साउथ में पांचवें और ऑस्ट्रेलिया में छठे नंबर पर रह रही है और अंटार्कटिका में तो जीरो रह रही है। क्यों? वहाँ पर तो सिर्फ रिसर्च के लिए जो अलग-अलग देश से लोग हैं वही रहते हैं वहाँ पे। आगे बात करें, who wins Wimbledon junior men's title, important इसलिए हो जाते हैं, भारत से बिलोंग करते हैं। तो Sameer Banerjee Wimbledon junior men's title को जीते हैं रिसेंटली में, तो ये बात भी आपको याद रखनी है। इंपॉर्टेंट समीर बनर्जी के साथ साथ ये जो, अ, टेनिस का जो टूर्नामेंट होता है ना, ग्रैंड स्लैम होते हैं, ये इंपॉर्टेंट है। तो पहले तो होता है साल के पहला होता है ऑस्ट्रेलिया, दूसरा होता है फ्रेंच, तीसरा होता है विंबलडन और चौथा होता है यूएस। इतनी बात आपने जानी। ये होता कब से हो रहा है? ऑस्ट्रेलियन हो रहा है 1905 से, फ्रेंच हो रहा है, अ, 1891 से और विंबलडन 1877 से और यूएस हो रहा है 1881 से। अब आपसे पूछा जाएगा सबसे पुराना कौन है, तो सबसे पुराना है विंबलडन। सबसे नया कौन है इनमें से, तो है ऑस्ट्रेलियन। तो आपको इतनी बात याद रखनी। और ऑस्ट्रेलियन होता है हार्ड पे, हार्ड पिच पे, फ्रेंच होता है क्ले पर, विंबलडन होता है ग्रास पर और यूएस भी होता है हार्ड पिच पर। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है who wins Wimbledon championship men's 2021, तो आंसर हो जाएगा नोवाक जोकोविच। नोवाक जोकोविच ने विंबलडन चैंपियनशिप को जीत लिया है। अब देखिए याद करने का तरीका ऐसे रखिएगा कि इस साल के जो मेंस के जितने भी टाइटल हुए ना टेनिस के, विंबलडन हो, फ्रेंच हो, ऑस्ट्रेलियन हो, तीनों कौन जीते हैं? नोवाक जोकोविच। लेकिन फीमेल की बात करें तो फीमेल में ऑस्ट्रेलियन में जीती हैं नाओमी ओसाका, फ्रेंच में जीती हैं बारबोरा रेजविक और विंबलडन जीती हैं एस्ले बाल्टी। तो इस तरीके से फीमेल का अलग-अलग है और मेल में तो सारे में नोवाक जोकोविच ने बाजी मारी है। अगले क्वेश्चन की बात करें, India's first crypto currency crypto gaming garden inaugurated in which state, तो आंसर हो जाएगा आ, का उत्तराखंड। उत्तराखंड के देहरादून जो कि उनकी कैपिटल भी है, वहां पर पहला क्रिप्टो गेमिंग गार्डन इनॉग्रेट किया गया है। यहाँ पर मैंने लिख रखा है 900 फीट ऊपर पहला ऐसा गार्डन है, इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगले क्वेश्चन की बात करें, which team lift Copa American 2021 cup, तो आंसर हो जाएगा मेसी की अर्जेंटीना टीम ने कोपा अमेरिकन 2021 को जीता है। यहाँ पर बात करें और हराया किसको है, ब्राजील। नेमार की जो ब्राजील की टीम है उसको हरा दिया है लियोनल मेसी की अर्जेंटीना की टीम ने। इतनी बात आपको याद रखनी है। 1991 से स्टार्ट हुआ था ये गेम, आप इस बात को भी ध्यान रखेंगे। अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन है who wons Commonwealth point of light award, तो आंसर हो जाएगा सैयद उस्मान अजहर मकसूसी। ये हैदराबाद में रहते हैं। ये डेली 500 लोगों को खाना खिलाते हैं फ्री, और जो लॉकडाउन हुआ है इसमें तो 500 से ज़्यादा लोगों को खिला रहे हैं। इसलिए इनके इस इंस्पिरेशन काम से Commonwealth point of light award इनको प्रदान किया गया है। हैदराबाद, भारत के हैदराबाद में रहते हैं, तेलंगाना की कैपिटल है हैदराबाद। अगले क्वेश्चन की बात करें, who wins ICC player of the month of of June. June के लिए आईसीसी ने मंथ ऑफ द प्लेयर किसको दिया है? आपको मालूम होगा इसी साल से भारत, जो माफ़ कीजिएगा, ICC player of the month award दे रहा है। पहला दिया था ऋषभ पंत को, पूरा जानेंगे, टेंशन मत लीजिए। लेकिन बात की जा रही है जून की, जून को किसको मिला है? तो डेवॉन कॉनवॉय इनको मिला है, ये न्यूजीलैंड के प्लेयर हैं ये। यहाँ पर डिटेल जान लेते हैं। तो देखिए न्यूजीलैंड के प्लेयर हैं डेवॉन कॉनवॉय, इनको month of ICC player of the month June के लिए इनको दिया गया है। इंग्लैंड के हैं एक बॉलर सोफी एक्लेस्टोन, इनको मिला है जून के लिए फीमेल में player of the month ICC का। यहाँ पर बात करते हैं मेंस की, हमने लगा ही दिया, इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछे गए हैं अभी रिसेंटली में, डीएसएसबी हो गया, ssc हो गया, बहुत सारे एग्जाम्स में आपको मिल जाएंगे। तो जनवरी, जनवरी में तो ऋषभ पंत को, स्टार्टिंग के तीन इंडिया के हैं, और फिर उसके बाद रविचंद्र अश्विन को, उसके बाद मार्च में भुवनेश्वर कुमार को, अप्रैल में बाबर आजम को, पाकिस्तान के हैं ये, और मई में मख्तियार रहीम को, मख्तिकुर नहीं रहीम को बांग्लादेश के हैं, और जून में मिला है डेवनॉय, डेवॉन कॉनवॉय के, जो कि न्यूजीलैंड के हैं। यहाँ पर बात कर लेते हैं, जनवरी में फीमेल को मिला है शुभमन गिल को, शुभमन इस्माइल को, माफ़ कीजिएगा गिल भारत का प्लेयर है ना, जैसे नाम याद आ गया, शुभमन इस्माइल को जो कि साउथ अफ्रीका की हैं। फीमेल, और फरवरी मिला है टैमी ब्योमंट को जो कि इंग्लैंड की है। मार्च में मिला है लिस्ले ली को जो कि साउथ अफ्रीका की है। अप्रैल में मिला है एस एलिसा हीली को जो कि ऑस्ट्रेलिया की है। मई में मिला है कारित्न बाइकॉन को जो कि स्कॉटलैंड की है। जून में मिला है सोफी एक्लेस्टोन को जो कि इंग्लैंड की है। तो ये नाम भी आपको याद रखने हैं। अगले क्वेश्चन की बात करें, where will Khelo India youth game 2021 in February 2022? तो आंसर हो जाएगा, अभी यूथ गेम जो हो रहा था ना वो हरियाणा में होना था, लेकिन हरियाणा की गवर्नमेंट ने कोविड नाइन्टीन की वजह से थर्ड वेव देखते हुए इसको शिफ्ट कर दिया है 2022 में। मैं डिटेल बताना चाह रहा हूँ, 2018 से स्टार्ट किया गया है खेलो इंडिया गेम। पहला हुआ था दिल्ली में, और 2019 वाला हुआ था पुणे में, 2020 वाला हुआ था गुवाहाटी में, और 21 वाला था पंचकुला हरियाणा में इसको ऑर्गेनाइज करना था, लेकिन अब इनको ट्रांसफर कर दिया गया है अगले साल के लिए, अगले साल फरवरी में हो जाएगा। अगले आगे बात करें, which state proposed draft will process, processes two child policy, मतलब दो चाइल्ड पॉलिसी कौन सा स्टेट इसका पहला ड्राफ्ट लेकर आया है? तो आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश अभी रिसेंटली में दो चाइल्ड पॉलिसी को लेकर आया है, अच्छी बात है, देखते हैं क्या होगा आगे। Recently rail cargo movement between India and which country?
तो इंडिया और किस कंट्री के बीच में रेल कार्गो मूवमेंट स्टार्ट किया गया है? तो इंडिया और नेपाल के बीच में क्या होगा इसमें? इसमें ये होगा, मान लो श्रीलंका से सामान आ रहा है, श्रीलंका से सामान आएगा तो जो पा, जो पानी की जगह है ना वहां तक, वहां से तो आ जाएगा, उसके बाद ट्रेन से भगाते हुए लेकर आएंगे और ट्रेन से ही नेपाल पहुंचा दिया जाएगा। ये एक सिस्टम बनाया गया है जिससे कि आसानी से और कम पैसों में एक सामान को इधर से उधर देशों में के बीच में किया जा सके और इसमें बेनिफिट भी होगा, पैसा वैसा मिलेगा इंडिया को। आगे बात करते हैं, who becomes Nepal's new prime minister? तो आंसर हो जाएगा कौन? शेर बहादुर दियोबा, जो कि पांचवी बार बने हैं नेपाल के प्राइम मिनिस्टर। यहां पर बात कर ले तो देखिए पहले बने, हाँ एक दो तीन चार और पांचवी बार, अब इन्होंने फिफ्थ टाइम इन्होंने अपनी ओथ ली है। आगे बात करते हैं, अगला क्वेश्चन है which country host 2026 world badminton championship? Bharat से बिलोंग करते हैं इसलिए इंपॉर्टेंट है question. India India badminton championship को होस्ट करने वाला है 2026 में। अच्छा, 2019 में किसने किया? तो बसेल ने किया। 2021 में किसने किया? होले हु, हुएला में हुएला में हुआ। 2022 में टोक्यो में होगा, 2023 में कोपेनहेगन में होगा, 2025 में पेरिस में होगा और 2026 में भारत में होगा। तो आपको ये बात भी याद रखनी है। अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन है who who becomes first Indian gymnast जज एट ओलंपिक? तो पहले ऐसे कौन है जिम्नास्ट जो कि जज बन गए हैं ओलंपिक में? तो आंसर हो जाएगा दीपक काबरा। दीपक काबरा को पहले ऐसे जिम्नास्ट का तबका मिला है जो कि ओलंपिक में जज का जज की रूप रखने वाला। चलिए अगला क्वेश्चन है, who appointed leader of house Rajya Sabha? तो आंसर हो जाएगा पीयूष गोयल को थावरचंद गहलोत की जगह पर राज्यसभा का लीडर चुन लिया गया है। तो ये बात भी आपको याद रखनी है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। पहले railway मिनिस्टर थे, अब कौन हो गए हैं? अब राज्यसभा के लीडर हो चुके हैं। अपोजि अपोजिशन कह रहा हूँ, जि, जिसकी सरकार है उनके, ठीक है, मतलब जो मेजोरिटी में है उनके। आगे बात करते हैं, और who launch who launch Tokyo Olympic cheer song Hindustani way? तो आंसर हो जाएगा किसने? ए आर रहमान ने हिंदुस्तानी वे को लॉन्च किया है। ये चीयर सॉन्ग है भारत के लिए टोक्यो ओलंपिक में। इन्होंने अकेले नहीं किया, अनन्या बिरला और ए आर रहमान दोनों ने मिलकर इसको लॉन्च किया है। यहाँ पर बात करें, Ladakh signs MOU with Sikkim to turn UT organic in which year target? तो आ, सिक्किम के साथ लद्दाख ने साइन कर लिया है कि भाई हमको भी बनना है ऑर्गेनिक, अपनी जो फार्मिंग को ऑर्गेनिक में ट्रांसफ़र करना है। तो 2025 तक कहा है कि भाई ठीक है, हम तुम्हें 2025 तक ऑर्गेनिक फार्मिंग में ट्रांसफ़र कर देंगे, ठीक है। और मैं आपको यहाँ पर थोड़ी डिटेल देना चाहता हूँ। भारत का जो लक्षद्वीप है वो पहला यूनियन टेरिटरी बन चुका है जिसने अपनी ऑर्गेनिक फार्मिंग में ट्रांसफर अपने आप को फुली कर लिया, हंड्रेड परसेंट कर लिया। और भारत का पहला राज्य सिक्किम था जो कि अपने आप को हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक फार्मिंग में शिफ्ट कर चुका है। अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन है who inaugurates Rudraksh convention centre in Varanasi. तो आंसर हो जाएगा नरेंद्र मोदी साहब ने रुद्राक्ष कन्वेंशन को वाराणसी में लॉन्च किया है, मतलब इनॉग्रेट किया है। यहाँ पर बात करें, यहाँ पे सारी डिटेल दे रखी है। इसको बनवा, बनाने में किसने मदद की, तो जापान की कंपनी ने मदद की। इसके अंदर शिवलिंग है, कितने एक सौ आठ रुद्राक्ष इसके अंदर उपस्थित हैं, वाराणसी में है ये। इतनी बात याद रखनी है, टूरिज्म और बिजनेस के लिए अच्छा लोकेशन होगा। उत्तर प्रदेश की सारी डिटेल यहाँ पर देता दे रखी है। daily current AFFAIR में ये डिस्कस करता रहता हूँ। अगले क्वेश्चन की बात करें, which state unveils the electric bike scheme 2021। तो electric bike taxi scheme twenty, scheme 2021 किसने लॉन्च किया है? तो कर्नाटका ने इलेक्ट्रिक बाइक टैक्सी स्कीम को लॉन्च कर दिया है। इतनी बात भी आपको याद रखनी है। यहां पर पहला है इसलिए इंपॉर्टेंट है। अगले क्वेश्चन की बात करें, विच कंट्री बिकम फर्स्ट, मतलब इतनी चीज जुलाई में पहली बार हुई है कि वो एग्जाम में आपके मान लो जुलाई से ही पूरा पेपर, पूरा करंट अफेयर डाल सकते हैं अगर डालना चाहे तो। तो अगला क्वेश्चन है, which country becomes first Gulf nation to open embassy in Israel. तो आंसर हो जाएगा यूएई ने, जो यूएई पहला गल्फ नेशन बन गया है जिसने इजराइल में अपने आप को अपनी एक एम्बेसी खोलने की रजामंदी की है। यहाँ पर सारी डिटेल दे रखी है मैंने। अगले क्वेश्चन की बात करें, which government launch new EV policy 2021। तो नई ईवी पॉलिसी को किसने लॉन्च किया है? तो आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र ने। महाराष्ट्र ने इलेक्ट्रिकल व्हीकल, जो इलेक्ट्रिक व्हीकल है, इसकी एक नई पॉलिसी स्कीम, नई पॉलिसी लॉन्च की है और डिसाइड किया है कि दस परसेंट जितने अपने टोटल व्हीकल चल रहे हैं ना, उसमें दस परसेंट को हम पूरा इलेक्ट्रिक व्हीकल में ट्रांसफर कर देंगे। अच्छा, आपको लग रहा होगा मैं काफ़ी तेज भाग रहा हूँ। देखिए, मैं तेज नहीं भाग रहा हूँ, मैं चाहता हूँ कि आप सारे क्वेश्चंस को कवर करें। आप ऐसा ना हो कि बीस मिनट तीस मिनट की वीडियो देखने के बाद सोचे कि अरे छोड़ो यार अब नहीं बढ़ रहे। मैं ऐसा नहीं चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ आप लास्ट तक देखें जिससे कि आपको बेनिफिट मिले, आपके कान में जाए कि ये क्वेश्चन पढ़ाया गया, इसका आंसर ये था, और अगर पेपर में टकरा जाए तो आप उस टाइम पर सोचे कि यस अच्छा, अच्छा हुआ मैंने वो वीडियो को पूरा देख लिया। इसलिए मैं थोड़ा तेज भाग रहा हूँ, आपको बोर नहीं कर रहा हूँ ये सारे डेटा देने में, क्योंकि ये रेगुलर डेटा मैं आपको करंट अफेयर के रूप में हर दिन देता रहता हूँ। अगर आप उसे रेगुलर फॉलो करेंगे तो मैं आपसे फिर से यही बात कहना चाहूंगा कि सिर्फ आप मुझे दो महीने तो दीजिए, आपको ये सारा डेटा मतलब यकीन मानिए इतनी बार रिवाइज हो जाएगा दो महीने में, कम से छह सात बार, तो यकीन मानो आपको याद नहीं होगा क्या होगा। तो इसीलिए कह रहा हूं दो महीने मुझे आप अपने दीजिए, मेरी करंट अफेयर की वीडियो रेगुलर फॉलो कीजिए, उससे आपको बेनिफिट मिलेगा और आप उसके बाद खुद कमेंट करेंगे मुझे इस वीडियो से बेनिफिट मिल रहा है। चलिए आगे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, which state launch campaign मातृ कवच, तो मातृ कवच जो कैंपेन है उसको किसने लॉन्च किया है? तो केरला ने। वैक्सीन फीमेल्स को बगैर रजिस्ट्रेशन के वैक्सीन प्रोवाइड कराने के लिए दिया गया, हर फीमेल को नहीं, प्रेग्नेंट फीमेल को। आप यहाँ पे देख सकते हैं प्रेग्नेंट वुमेन्स को ऐसा कहा गया है। आगे बात करते हैं digital payment Kisan Sarathi launches by which minister. तो किसान सारथी को किसने लॉन्च किया है? तो आपको बता दूं नरेंद्र सिंह तोमर जो कि हमारे कृषि मंत्री हैं, उन्होंने किसान सारथी को लॉन्च किया है। अच्छा, आपको लग रहा होगा अकेले लॉन्च कर दिया, बिल्कुल लॉन्च तो अकेले किया है, लेकिन इस जो स्कीम है इसमें मदद कौन कर रहा है? तो हमारे जो ministry of electronics and IT वाले हैं वो भी इनकी मदद कर रहे हैं। है कौन? जो railway के मिनिस्टर है ना, अश्विनी वैष्णव, वो मदद कर रहे हैं यहाँ पे। और साथ साथ मिनिस्ट्री ऑफ फिशरी और एनिमल्स के जो मिनिस्टर्स हैं, जो कैबिनेट मिनिस्टर हैं, वो भी मदद कर रहे हैं। कौन है वो? पुरुषोत्तम रूपाला, जो फिश या एनिमल्स को पालते हैं, मान लीजिए वो पुरुष बहुत ही उत्तम है, ठीक है, क्योंकि हमें दूध वगैरह मिल जाता है उससे। अगले क्वेश्चन की बात करें, India's first pod taxi to operate between Noida airport to which city. तो आंसर हो जाएगा नोएडा से फिल्म सिटी तक हमारी पहली पोड टैक्सी ऑपरेट की जाएगी। देखा कितनी चीजें पहली बार हुई हैं और 14 किलोमीटर चलने वाली है, आप यहां पर देख सकते हैं। अगले क्वेश्चन की बात करें तो बोनालू, जो बोनालू फेस्टिवल है वो कहां पर स्टार्ट किया गया है, किस स्टेट पर स्टार्ट किया गया है? तो आंसर हो जाएगा तेलंगाना। आप जब आलू की सब्जी बनाएंगे तो आपको तेल की जरूरत तो पड़ेगी ना, तो इस तरीके से आप इसको याद करके आगे बढ़ जाएंगे। चलिए यहां पर बात करें, अगला क्वेश्चन है what is new name of Maduadih railway station. तो माडुआडीह railway स्टेशन, जो माडुआडीह जो railway स्टेशन है उसका नया नाम हो चुका है बनारस railway स्टेशन। इतनी बात आपको याद रखनी है। सारी दे, देख रहे हैं आप कितनी डिटेल में मैं आपको करंट अफेयर कवर करता हूं। ये सारी स्लाइड्स मैंने करंट अफेयर से ही ली हैं, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है वहां से लिए हैं मैंने, वहां की इंफॉर्मेशन ली है और सारी इंफॉर्मेशन मैंने आपको ये कंपाइल करके दे दी है। अगर आप इस सिर्फ पीडीएफ को ही रेगुलर मतलब करीब करीब दो बार पढ़ लें तो आपको, मुझे नहीं लगता कि 2000 जो जुलाई का 2021 का जो करंट अफेयर है आपको कहीं और पढ़ने की ज़रूरत है। यकीन मानिए बहुत तगड़ी मैंने ये पीडीएफ बना रखी है, आप इसको ज़रूर एक बार पढ़ें और वीडियो देख लेंगे तो और जल्दी से कवर हो जाएगा। What is new name of Jammu Kashmir and Ladakh court. जो जम्मू कश्मीर और लद्दाख को हाई कोर्ट है उसका नया नाम रखा गया है। क्या नाम रखा गया है? तो अभी यूनियन टेरिटरी बन गए हैं ना ये, तो high court of union territory of Jammu Kashmir and union territory इनका नया नाम रखा गया है। आपको ये बात भी याद रखनी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं नया नाम यहाँ पर रखा गया रखा गया है। और किसने मदद की है रखने में, तो मैं आपको बता दूं कि जो हमारे खैर वीरेंद्र जो कुमार है उन्होंने इसको रखा है, मतलब उसको अप्लाई किया है, लेकिन, अ, मदद पहले किसने की है, तो इन्होंने भी मदद की है, किरण रिजिजू। लेकिन अब इनका काम गए तो अभी आए हैं, इससे पहले जो मिनिस्टर थे उन्होंने रखा था, तो अब सारा लेकिन क्रेडिट ये ले गए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सारी डिटेल लिख रखी है, यूनियन टेरिटरी हो चाहे वो राज्य हो, सारी डिटेल मैं करंट अफेयर में रेगुलर कराता हूँ, तो आपसे अनुरोध है फॉलो करें। Which state introduce one block one product scheme? तो हरियाणा ने रिसेंटली में one block one product scheme को लॉन्च किया है। अच्छा, फायदा क्या होगा इससे? फायदा ये होगा कि एक ब्लॉक है, उसके में वहां पे कुछ स्पेशलिटी है, तो वहां के लोग उस चीज को आगे बढ़ाएं और बिजनेस को अपना ग्रो करें, और इसमें मदद करेगी हरियाणा सरकार आपकी हर तरीके से, चाहे सामान को इधर से उधर ले जाना हो चाहे कुछ भी हो, ये सारी चीज में मदद करने वाली है। आगे बात करते हैं, अगला क्वेश्चन है India's first monk fruit cultivation exercise began in which state? तो आंसर हो जाएगा हिमाचल प्रदेश में। हिमाचल प्रदेश में पहला मॉन्क फ्रूट मतलब चाइनीज फ्रूट को कल्टीवेट किया गया है। अगर होता है तो आगे और करेंगे। इसमें, इसमें बेनिफिट क्या है, क्यों कर रहे हैं? क्योंकि बहुत ज़्यादा इसमें न्यूट्रिशन है, न्यूट्रिशन से भरपूर फ्रूट है, इसलिए इसको, अ, उगाया जा रहा है और हिमाचल प्रदेश इसको उगा रहा है। हिमाचल प्रदेश का कुल्लू है, वहाँ पर इसको उगाया गया है। चलिए आगे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है where cloud, where Google Cloud launches second cloud region in India. तो इंडिया में सेकंड क्लाउड बनाया गया है दिल्ली में। बहुत सारे यूजर्स यहाँ पर दिल्ली में बहुत सारे यूजर्स हो चुके हैं और उन यूजर्स को कवर करने के लिए गूगल ने नया क्लाउड रीजन ही बना दिया। अच्छा, आप सोचेंगे सेकंड की बात हो रही है तो पहला कौन है? पहला मुंबई में था, अब दूसरा कहाँ हो चुका है? दिल्ली में हो चुका है। आगे बात करते हैं, अगला क्वेश्चन है गूगल। अरे यार गूगल के बारे में डिटेल में बताने लग गया, मुझे लगा नया daily current affairs पढ़ा रहा हूँ। तो चलिए यहाँ पर बात करते हैं, ICC welcomes as a new member at 78 annual general meeting. जो 78 जनरल मीटिंग हुई है आईसीसी की, वहां पर इन्होंने तीन नए मेंबर्स को इंक्लूड कर लिया है, मंगोलिया, तजिकिस्तान और स्विट्जरलैंड। ये तीनों हो चुके हैं आईसीसी के अब मेंबर। यहाँ पर डिटेल है ही आईसीसी की, सारी चीज पढ़ते हैं हम daily current affairs में, तो आपसे अनुरोध है फॉलो कीजिए, बेनिफिट आपको, अ, पक्कम पक्का मिलेगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, which country, अगर आप सिलेक्शन चाहते हैं, सिंपल सी बात है, अगर आप गवर्नमेंट नौकरी चाहते हैं और चाहते हैं कि जल्दी मिले तो आपको सीक्वेंस से तो चलना पड़ेगा ना। ऐसे नहीं किसी की भी वीडियो उठा के देख ली, ऐसे नहीं मिलता है ना सिलेक्शन यार। मैं, मैं, मैं ये नहीं कह रहा आप मेरी वीडियो देखो, आप कुछ भी करो, लेकिन एटलीस्ट टाइम पर करो और सब चीज़ सही रहे तो ज़्यादा बढ़िया है, नहीं तो फिर बाद में आप कहते हो करंट अफेयर करा दो, जल्दी जल्दी करा दो, तो फिर वही पंद्रह मिनट की लोग वीडियो लेकर आ जाते हैं, पंद्रह बीस मिनट की, और उस पंद्रह बीस मिनट में ही आपको पूरे मंथ का करंट अफेयर करा देते हैं। अच्छा, पंद्रह बीस मिनट का ही पूरा मंथ का करंट अफेयर है, फिर कुछ भी आ जाता है तो आप घबरा जाते हैं, ये क्या कहाँ से आ गया, पेपर तो आउट ऑफ सिलेबस था। आउट ऑफ सिलेबस नहीं है, आपके ही सिलेबस से होता है, बस आप लोगों को फोकस करके पढ़ने की ज़रूरत है। चलिए बात करते हैं, which country and male guardian require for women attending Hajj. तो वुमेन्स के साथ मेल गार्जियन जाना था हज में, तो अब कौन सी कंट्री है जिसने कह दिया अब ऐसा करने की जरूरत नहीं है, तो कौन है वो? सऊदी अरब। सऊदी अरब ने रिसेंटली में ये अनाउंस कर दिया है। हाँ, सऊदी अरब ही है, मैं कंफ्यूज हो गया था यूएई और सऊदी अरब में, लेकिन सऊदी अरब है। लेकिन आपको मालूम होगा भारत ने 2017 में ये रूल हटा दिया था। मोदी साहब ने, पहले भारत में भी ये रूल था कि हज जाना है तो मेल के साथ जाना है, लेकिन भारत में मोदी सरकार ने 2017 में इसको हटा दिया और उसी को देखा देखी में सऊदी अरब, अब सऊदी अरब बहुत बहुत बेहतरीन काम कर भी रहा है दो तीन सालों से, तो उन्होंने भी ये कर दिया कि भाई अब मे-, मेल जो गार्जियन है उसके साथ नहीं, आप अकेले भी जा सकती हैं बाहर, कोई प्रॉब्लम नहीं, हज में, हज में अकेले भी जा सकती हैं। अगले क्वेश्चन की बात करें तो Balika Panchayat successful held at which state. तो अभी आपको रिसेंटली मालूम होगा बालू, बालिका पंचायत हेल्ड की गई है, कहां पर की गई है? तो गुजरात में। गुजरात में बालिकाओं, महिलाओं को ही जो पॉलिटिक्स है उसमें इंक्लूड किया गया है और कितने साल की जो महिलाएं हैं वो इसमें पार्टिसिपेट कर सकती हैं, तो 10 से 21 साल की जो महिलाएं हैं वो इस बालिका पंचायत में पार्टिसिपेट कर सकती हैं। महिलाओं की कमी, महिलाओं को जो दिक्कत हो रही है उस जगह पर उसका निदान भी करेंगी और उनको बजट भी कुछ प्रोवाइड कराया जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, अगला क्वेश्चन है which state issue certificates using blockchain technology. Blockchain technology के द्वारा कौन सा स्टेट सर्टिफिकेट को इशू करने वाला है? कौन से सर्टिफिकेट? वही टेंथ ट्वेल्थ में जो मिलते हैं वो वाले सर्टिफिकेट। तो महाराष्ट्र, महाराष्ट्र ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के द्वारा ये अब, अ, इश्यूज करने वाला है। इससे फ्रॉड के जो चांसेस हैं वो कम हो जाएंगे। देख रहे हैं आप कितनी डिटेल पढ़ाता हूं मैं। करंट अफेयर सिर्फ 15 मिनट का होता है मेरा, और 15 मिनट में इतनी डिटेल बता देता हूं, यकीन मानिए मजा आ जाता है। आपको भी फॉलो करना है। अगले क्वेश्चन की बात करें तो IOC to set up first green hydrogen plant at which state. तो आंसर बोला जा रहा है पहला ग्रीन हाइड्रोजन जो प्लांट है कहां पर? मथुरा। मथुरा कहां पर है? उत्तर प्रदेश में है। तो उत्तर प्रदेश में पहला ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट को ऑर्गेनाइज किया गया। आप देख सकते हैं मथुरा रिफाइनरी में इसको ऑर्गेनाइज किया गया है। चलिए आगे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है who appointed deputy leader of house in Rajya Sabha. तो अभी, अभी, अभी आपने रिसेंटली पढ़ा कि पीयूष गोयल, पीयूष गोयल को बनाया गया है डिप्टी लीडर बनाया गया है हाउस का, राज्यसभा की जो, अ, राज्यसभा का जो हाउस है वहां का लीडर बनाया गया है। लेकिन यहाँ डिप्टी की बात की गई तो डिप्टी बने हैं मुख्तार अब्बास नकवी। मुख्तार अब्बास नकवी को राज्यसभा का डिप्टी लीडर बनाया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, दोनों की मिनिस्ट्री देख लेते हैं। तो पीयूष गोयल जो पहले थे railway मिनिस्टर, लेकिन अब क्या हो चुके हैं, minister of commerce industry, minister of consumer affairs and food public distribution, ministry of textile, ये इनके पास मिनिस्ट्री है। मुख्तार, अ, मुक्त, अ, श्री मुख्तार अब्बास नकवी के पास कौन सी मिनिस्ट्री है, तो minority affairs, ministry of minority affairs इनके पास अवेलेबल है। अगले क्वेश्चन की बात करें तो who launches to space abroad New Shepard rocket ship, तो न्यू शेफर्ड रॉकेट शिप को किसने लॉन्च किया है, तो, अ, जेफ बेजोस हैं, इन्होंने लॉन्च किया है रिसेंटली में। तो आपको इनका नाम भी याद रखना है। ये स्पेस में जाने का इनका प्लान है और गए भी थे। 10 मिनट 10 सेकंड को की इन्होंने फ्लाइट रखी थी और रिकॉर्ड यहाँ पर बना है कि ओल्डेस्ट, अपने साथ ओल्डेस्ट पर्सन को ले गए हैं जिनका नाम है वैली फंक, यंगेस्ट को भी ले गए हैं जिनका नाम है ओलिवर डियोमेन। ठीक है, ये चीज बेसिक बेसिक सी आपको पता होनी चाहिए। देखिए जो जेफ बेजोस है उन्होंने सिर्फ अमेजन को ही नहीं बनाया है, उन्होंने ब्लू ओरिजिन को बनाया। और ये, ये जो स्पे, ये शेफर्ड है, जो ये रॉकेट है, ये ब्लू सेफ-, ब्लू ओरिजिन ने ही इसको डेवलप किया है। ये भी जेफ बेजोस की ही कंपनी है, 2000 में इसको इन्होंने बनाया था और अमेजन को 1994 में इन्होंने बनाया था। अगले क्वेश्चन की बात करें, which country unveil 600 kilometre per hour maglev train makes public debut, मतलब पब्लिक के लिए खोल दिया गया है। 600 किलोमीटर की स्पीड से चलने वाली एक ट्रेन है मैंगलेव ट्रेन, तो वो चाइना ने ऐसा काम कर दिया है। इस बात को भी आपको याद रखना है। आगे बात करते हैं, अगला यहाँ पर डिटेल है, सारी डिटेल कराते हैं, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। अगले क्वेश्चन की बात करें, who successfully test flight surface to air missile Akash NG, तो आकाश एनजी जो मिसाइल है उसको डीआरडीओ ने रिसेंटली में सक्सेसफुली टेस्ट कर लिया है। यहां पर आप देख सकते हैं ओडिशा में, ओडिशा में इसको टेस्ट किया गया है। आपको इस बात को भी याद रखना है। चलिए आगे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, which country host 2032 Olympic, मतलब 2032 वाला जो ओलंपिक होगा और पैरा ओलंपिक होगा वो कौन सी कंट्री होस्ट करने वाला है, तो ऑस्ट्रेलिया होस्ट करेगा। ऑस्ट्रेलिया के ब्रिस्बेन, ब्रिस्बेन में इसको होस्ट किया जाएगा। मैं यहाँ पर थोड़ा सा और बता ही देता हूँ डिटेल। टोक्यो में, टोक्यो ओलंपिक को 2020 जो अभी हुआ है रिसेंटली में, वो टोक्यो में ऑर्गेनाइज हुआ था। अगले वाला, अगले वाला होगा हमारा विंटर, विंटर वाला बीजिंग चाइना में होगा, और फिर उसके बाद समर वाला होगा वो पेरिस में होगा 2024 में। उसके बाद फिर विंटर वाला होगा मिलान में होगा इटली के, उसके बाद फिर समर वाला होगा यूनाइटेड स्टेट में होगा लॉस एंजलिस में, और उसके बाद थर्टी, ट्वेंटी थर्टी वाला अभी अनाउंस किया नहीं गया है।
जो शीतकालीन ओलंपिक है, लेकिन 2032 वाला अनाउंस कर दिया गया है जो कि ऑस्ट्रेलिया के ब्रिस्बेन में होने वाला है। डिटेल लिख ऐसे ही पढ़ाते हैं वहां पर। अगले क्वेश्चन की बात करें, who is new chairman of National Highway Authority of India? तो नए चेयरमैन कौन बन गए हैं? पहले कौन थे? सुखबीर सिंह संधू थे, अब इनकी जगह किसने ली है? तो अरमाने गिरिधर, अरमाने गिरिधर ने, अ, एन एच ए आई के अब हेड बन गए हैं। यहां पर आप देख सकते हैं अरमाने गिरिधर। आगे बात करते हैं, अगला क्वेश्चन है who wins silver in weight lifting at Tokyo Olympic? तो पहला जो मेडल है भारत को इन्होंने जिताया था मीराबाई चानू। टोक्यो ओलंपिक की एक स्पेशल वीडियो हमने बनाई है, उसे जरूर देखें, बहुत बेनिफिट देगा आपको। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करें, who named A I F F men's football of the year? तो आंसर हो जाएगा संदेश झिंगम। संदेश झिंगम को यह अवार्ड मिला है। यहाँ पर बात करते हैं तो साथ साथ इनके एक और अवार्ड मिला है, किसको? सुरेश सिंह वांगजम को कौन सा अवार्ड मिला है? इमर्जिंग प्लेयर का अवार्ड इनको दिया गया है। ये बात भी आपको याद रखनी है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, recently recently which site UNESCO removed from the world heritage list? तो आंसर हो जाएगा लिवरपूल। लिवरपूल जो साइट है उसको यूनेस्को ने अपनी वर्ल्ड हेरिटेज साइट से निका-, निकाल दिया है। अभी तक यूनेस्को ने टोटल 3 साइट्स को निकाला है। 3 साइट्स यहाँ पर आप देख सकते हैं, एक ओमान की है, एक जर्मनी की है और अब एक लिवरपूल हो गई है। आपको इतनी बात भी याद रखनी है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है G twenty environment minister meeting 2021 held in. तो एनवायरनमेंट की जो मिनिस्ट्री, ओ, मिनिस्टर की जो बैठक हो रही है वो कहाँ हो रही है? तो देखिए इस साल तो जी ट्वेंटी का जो भी होगा कार्यक्रम वो इटली में ही होगा, आपको ये बात गांठ बांध लेनी है। अच्छा, तो इटली में इस साल हो रहा है, बहुत बढ़िया, अच्छा लगा सुन के। लेकिन हर साल बताओ ना थोड़ा सा, तो मैं आपको बताता हूँ 2020 में जो भी हुआ सऊदी अरब में हुआ, 16वां वाला जो इटली में होगा, जो भी कार्यक्रम होगा वो सब चीज़ इटली में होगी। 17 जो अगला 2022 में होगा वो इंडोनेशिया में होगा। 2023 वाला मोस्ट इंपॉर्टेंट है, 18वें नंबर का है और वो इंडिया में होगा। 19वें नंबर का 2024 में ब्राज़ील में होगा। तो ये डिटेल है। इसी तरीके से हम करंट अफेयर में भी पढ़ते हैं। World first three D printed steel bridge opened in which city? तो आंसर हो जाएगा कहां पर इसको ओपन किया गया है? तो ओपन किया गया है इसको अम्स्टर्डम में, मतलब नीदरलैंड में इसको ओपन किया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं अम्स्टर्डम में इसको ओपन किया गया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसको पढ़िए, थोड़ा सा अच्छा लगेगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, who named A I F F women's footballer of the year 2020 and 21? तो आंसर हो जाएगा यहाँ पर क्या नगम, नगंगम बाला देवी। नगंगम बाला देवी को यह अवार्ड दिया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनका नाम। और अब इससे पहले मैंने आपको किसी और का नाम बनाया बताया था, कौन थे? झिंगम। झिंगम थे जिनको मेल के लिए अवार्ड मिला है ये वाला, ठीक है। ये मणिपुर से बिलोंग करती हैं, आपको ये बात याद रखनी है। अगले क्वेश्चन की बात करें, which company signs as a sponsor with India Olympic Association for Tokyo Olympic. तो अडानी ग्रुप ने अभी रिसेंटली में टोक्यो में जो ओलंपिक चल रहा है स्पॉन्सर किया है उनकी किट वगैरह के लिए। क्यों ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि चाइना की जो कंपनी थी उसने वो पीछे हट गई, वो कह रही हम नहीं कर रहे भाई। जो ली निंग है कंपनी ये पीछे हट गई, जिसकी वजह से अडानी ने कहा बेटा चिंता मत करो हम हैं, तो अडानी आ गया। आगे बात करते हैं, which state city is selected by UNESCO under its historic urban landscape project. तो ये यूनेस्को ने दो भारत की सिटी को सिलेक्ट किया है historic, historic urban landscape project के लिए। तो कौन कौन सी सिटीज़ हैं और कहाँ पर है वो? तो मध्य प्रदेश में है वो। कौन है वो? वो है हमारी ग्वालियर। यहाँ पर देख सकते हैं ग्वालियर है और ओरछा है। ग्वालियर और ओरछा के लिए इन्होंने हिस्टोरिक अर्बन लैंडस्केप प्रोजेक्ट के लिए इसे सिलेक्ट किया है। क्या पहले किसी और को किया भारत में? बिल्कुल, भारत में वाराणसी को पहले कर रखा था और अजमेर को कर रखा था, अब किस, अब ग्वालियर और ओरछा को कर लिया है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं, यहाँ पर डिटेल है। अगले क्वेश्चन की बात करें, Rudreshwar temple inscribed at India's thirty ninth UNESCO world heritage list, this temple belong to which state? तो ये टेम्पल कहाँ पर है? तेलंगाना में है ये टेम्पल। तेलंगाना में टेम्पल है, थर्टी नाइन्थ यूनेस्को साइट बन गई है। इतनी बात आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है। चलिए, और एक चीज़ और ध्यान रखनी है, पहला जो यूनेस्को की हेरिटेज साइट है वो कहाँ पर है? अजंता केव्स में। अजंता केव जो कि महाराष्ट्र में है। आगे बात करते हैं अगला, ये सारी डिटेल्स एक साथ ही मैं करा देता हूँ, मुझे लग रहा है। Who wins different, differently abled sports person year twenty twenty nine, twenty nineteen, माफ कीजिए, ट्वेंटी ट्वेंटी, दो हज़ार उन्नीस के लिए डिफरेंशियली एबल्ड स्पोर्ट्समैन का अवार्ड किसको मिला है? तो आंसर हो जाएगा यहाँ पर प्रमोद भगत को। प्रमोद भगत को ये अवार्ड दिया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रमोद भगत को differently abled sportsman of the year 2019 के लिए दिया गया है। कौन देता है इसको? तो आरपीएसजी और विराट कोहली की जो फाउंडेशन है 2017 से ये अवार्ड दे रही है। आगे बात करते हैं, which, which site inscribed as the India's forty UNESCO, fortieth UNESCO world heritage list. तो आंसर हो जाएगा यहाँ पर ढोलावीरा। ढोलावीरा को 40 यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भारत के लिए, भारत की सिलेक्ट की गई है। यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो फोर्टी फोर्थ सेशन चल रहा है।
यूनेस्को का, वहाँ पर ही इनकी रुद्रेश्वर जो रंपा टेम्पल है और एक और धोलावीरा, इन दोनों को सिलेक्ट कर लिया है। और भारत की अब टोटल यूनेस्को साइट्स कितनी हो गई है? 40। अब देख रहे हैं 40 हो गई है। और उनके साथ साथ क्वेश्चन तो वो था, गुजरात की बात हो गई, सारी डिटेल यहाँ पर लिखी हुई है। एक्स्ट्रा इंक्लूड भी करने वाला हूँ अभी, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज वगैरह इसमें मैं इंक्लूड करूंगा आगे। अगले क्वेश्चन की बात करें, who elected as new chief minister of Karnataka? तो कर्नाटका के नए चीफ मिनिस्टर बन गए हैं बसवराज बोम्मई। बसवराज बोम्मई जो कि बी एस येदियुरप्पा की जगह लेंगे। यहाँ पर बात करते हैं कर्नाटका की बात, आगे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है India Indo Russia joint military drill exercise Indra 2021 to be held in, तो वोल्गोग्लैड, वोल्गोग्लैड में ये हेल्ड हुई है, रशिया का एक सिटी है, इस बात को याद रखना है। अगला क्वेश्चन है which city becomes India's first city to provide quality drinking tap water? तो आंसर हो जाएगा पुरी। पुरी ने कहा है कि भाई अब तुमको पानी स्टोर करने की जरूरत नहीं है, जब आप टंकी खोलेंगे आपके घर में पानी आ रहा होगा। हमने 100% 24 घंटे आपको पानी देने का वादा कर दिया और ये कंप्लीट कर दिया। ये भारत का पहला ऐसा सिटी बन चुका है, इसलिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कोई नहीं कर पाया, पुरी ने कर दिया। पुरी कहाँ पर है? पुरी है भुवने ओडिशा में। आपको ये बात याद रखनी है। अगले क्वेश्चन की बात करें, which city becomes only Indian city to make its clean air catalyst programme? तो क्लीन एयर कैटलिस्ट प्रोग्राम के लिए किस सिटी को चुना गया है? मतलब वहाँ की जो एयर है उसको साफ करने के लिए बहुत तेजी से काम किया जाएगा, तो वो इंदौर को चुना गया। भारत की सबसे स्वच्छ जो सिटी है उसको चुना गया है। किसने चुना है? तो आपको बता दूं तीन एजेंसीज हैं, इन्होंने चुना है। इसकी full form US agency of international development, world resource institute और एनवायरमेंटल डिफेंस फंड, इन तीनों ने मिलकर इसको चुना है। किसको? इंदौर को। आगे बात करते हैं, अगला क्वेश्चन है who appointed as Delhi police commissioner? तो दिल्ली पुलिस कमिश्नर अभी रिसेंटली में अपॉइंट हुए हैं राकेश अस्थाना। आगे बात करते हैं, यहाँ पर दिल्ली के बारे में सारी डिटेल है। आपको लग रहा है कोई कम डिटेल मैंने यहाँ पर दे रखी है? मुझे नहीं लग रहा। अगर आपको लग रहा है तो कमेंट कीजिए कि भाई ये डिटेल और आप इस स्लाइड में इंक्लूड कर सकते थे, वो भी कर देंगे। आगे चल के हमें बेटर ही तो बनना है, आप कमी बताएं हम उसको सही करेंगे। अगले क्वेश्चन की बात करें, which state become the first state to reserve job for trans transgender person? तो कर्नाटका ऐसा एक स्टेट बन गया है जिसने कहा है कि भाई ठीक है, हम रिजर्व करने वाले हैं सीटें ट्रांसजेंडर्स की हर कैटेगरी में। मतलब अगर जन अगर ईडब्ल्यूएस है तो उसकी भी रिजर्व कर देंगे और ओबीसी है तो उसकी भी रिजर्व कर देंगे। मतलब सब सब की जितनी सीट्स हैं उसमें शायद एक परसेंट रिजर्वेशन का प्लान बनाया है कर्नाटका।